Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है अक्टूबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं अक्टूबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा। Knight of Cups, wow, Ace of Pentacles, the Chariot, okay, Queen of Pentacles, Three of Wands, wow, Six of Wands, the Hierophant, okay, Five of Wands, Eight of Pentacles, Nine of Swords, okay, okay ji, Two of Swords, कुछ और कार्ड्स भी लूँगी मैं। Destiny, okay, abundance, okay जी। तो अक्टूबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा? तो सबसे पहले अक्टूबर में जिनका भी बर्थडे है उन सबको मेरी तरफ से खूब खूब सारी बधाइयाँ। और आपके लिए मेरी यही प्रे रहेगी कि भगवान आपको, यूनिवर्स आपको लंबी उम्र दे, आपको खूब सक्सेस दे, आपकी जो भी इच्छा है, जो पूरी नहीं हो रही थी या अटकी हुई थी, वो इच्छा आपकी पूरी हो और यूनिवर्स की ब्लेसिंग आप पर हमेशा बनी रहे। ओके जी, तो अक्टूबर का महीना आपके लिए कैसा रहेगा? तो ये डेफिनेटली है गाइस कि इस महीने में आपका मन काफ़ी हद तक शांत रहेगा। आपको मतलब एक मानसिक जो तनाव था ना किसी सिचुएशन को लेकर, वो तनाव कहीं ना कहीं कम होते हुए या फिर आपकी लाइफ जो है कुछ हद तक बैलेंस में आती हुई नज़र आ रही है। अक्टूबर का महीना आपके लिए बेहद अच्छा कह सकती हूँ कि मैं हो, होगा, ठीक है। यहाँ पर देखो स्टार्टिंग में ही एक कार्ड आया है नाइट ऑफ कप्स का कार्ड और उसके बाद में एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड। दो कंफर्मेशन कार्ड ये है कि और ये द चैरियट का कार्ड कि हो सकता है कि कहीं बाहर से आपके लिए कोई अपॉर्चुनिटी आए, ठीक है ना। ये अपॉर्चुनिटी कोई बिजनेस को लेकर हो सकती है, कोई काम को लेकर हो सकती है, जो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी, ठीक है ना। बहुत अच्छी है ये। यहाँ अक्टूबर के महीने में मैं एक और बात कहना चाहूँगी जो मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी आए कि मैम फाइनेंशियल तौर पर बहुत प्रॉब्लम हो रही है, तंगी बहुत चल रही है, या काम अच्छा नहीं चल रहा, उसमें ग्रोथ कब होगी या सक्सेस कब होगी या सक्सेस कब मिलेगी। तो मैं आपको बताऊँ कि ये अक्टूबर का महीना, देखो ये वेट कर रहे हो यहाँ पर, यहाँ पर ये बता रहा है, है ना, कि आपने बहुत काम किए हैं, बहुत मेहनत की है, लेकिन जितनी मेहनत कर रहे हो ना उतनी इनकम आपको प्राप्त नहीं हो रही है, जिसकी वजह से आप स्ट्रेस बहुत हो, आप दुखी बहुत हो, ठीक है, कि काम किया हुआ, मेहनत की हुई कहाँ जाती है, ज़ाया क्यों हो जाती है, ऐसा लगता है ना। तो मैं आपको बता दूं कि इनकम के सोर्स जो है वो आपको मिलेंगे, आपकी इनकम में बरकत कहते हैं ना, वो होने वाली है। यानी अगर मैं शॉर्ट में कहूँ कि अक्टूबर में फाइनेंशियल तौर पर आप काफ़ी हद तक रिलैक्स महसूस करोगे तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। अगर आप कोई काम स्टार्ट करना चाहते हो और आपको लगता है कि मैं अक्टूबर में स्टार्ट करूं, उसमें मुझे सक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो मैं आपको बता दूं कि अगर इस तरीके की मन में दो राय है या फिर कन्फ्यूज़न है ना, तो उस कन्फ्यूज़न को दूर कर लो, क्योंकि डेफिनेटली आपको उस काम में सक्सेस मिलेगी, ठीक है ना। तो बिना देरी किए ना, मन में आता है कि मुझे काम करना है या स्टार्ट करना है नया काम, तो प्लीज़ ज़रूर करना, ठीक है ना। यूनिवर्स की ब्लेसिंग मिलेगी। और अगर साझेदारी में कोई काम का भी मौका आता है, ठीक है, या कोई ऑफ़र करता है ना आपको कोई काम का, ठीक, तो ये नहीं सोचना उस टाइम कि ये काम छोटा है या बड़ा है या फिर मेरे जोन के अंदर है या बाहर है, ठीक है ना। स्टार्ट करना आप काम, ठीक, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। और फाइनेंशियल तौर पर आपको अक्टूबर में, सॉरी, अक्टूबर में परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, सब ठीक होने वाला है, है ना। तो खुश हो जाओ, है ना जी।
क्योंकि देखो यहाँ पर ये मैंने क्यों कहा कि यहाँ पर सिक्स ऑफ बैंड्स का कार्ड, यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड और यहाँ पर अबंडेंस, ठीक है, और यहाँ पर आया वैनिटी का कार्ड। मतलब देखो यहाँ तो कहते हैं ना कि सक्सेस मिलनी नहीं, हो सकता है कि आप कोई काम ऐसा स्टार्ट करो जहाँ पर आपको अभी लग रहा है कि नहीं लगता दूर दूर तक कि कोई सक्सेस मिलेगी या काम अच्छा चलेगा, क्योंकि पहले भी आपने काफ़ी किसी काम में मेहनत की होगी और उसमें सक्सेस नहीं मिले ना, तो एक वो डर, वो खौफ कहते हैं ना, वो आपके दिमाग पर छाया हुआ है। तो आप नए काम करने से भी मे भी हो सकता है कतराते हो। तो आपको यही कहूँगी कि आता है दिमाग में तो करना है वो काम, उसमें अबंडेंस मिलेगी आपको और खूब सक्सेस मिलेगी, ठीक है ना, खूब ज़्यादा सक्सेस मिलेगी, ठीक है ना जी। तो पहला ये। दूसरा मैं ये कहना चाहूँगी, बहुत अच्छी न्यूज़ आई है गाइस, बहुत अच्छी। फैमिली का कोई मैटर चल रहा है और वहाँ पर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, बैलेंस नहीं हो रहा, या फिर आपकी बात को कोई समझने की कोशिश नहीं कर रहा, तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि अक्टूबर में ये लड़ाई झगड़े, ये कलह कलेश जो है काफ़ी हद तक बहुत कम हो जाएंगे, बहुत कम हो जाएंगे। यानी ये कह सकती हूँ कि आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन या प्रॉब्लम ख़त्म होने के राह पर है ना, वो चल पड़ी है, ठीक है ना। मतलब इस महीने आप इस चीज़ से बड़े निश्चिंत रहोगे कि कोई लड़ाई झगड़ा या कोई कलह कलेश वाला वातावरण नहीं है, या किसी तरीके का एक कहते हैं ना तमाशा क्रिएट होने वाली चीज़ वो नहीं होगी। ये यूनिवर्स की ब्लेसिंग है आपको। देखो बिल्कुल आपकी लाइफ में बैलेंस आएगा, ये कार्ड्स आप खुद समझो, है ना। और इस चीज़ को लेकर परेशान हो रहे थे या तबीयत को बिगाड़ रहे थे ना, तो आप तबीयत को नहीं बिगाड़ना है। आज से ही बांध लेना इस बात को कि अब तबीयत को नहीं बिगाड़ना है। अब मेरा अच्छा समय, मेरी अच्छी किस्मत, मेरा भाग्य मेरा साथ देने को है, ठीक है ना। तो पहले भले कितने ही तकलीफ दी है, लेकिन अब मेरी लाइफ में सब अच्छा होने वाला है, मेरे यूनिवर्स की ब्लेसिंग मुझ पर है, ठीक है ना जी। तो मन में किसी तरीके की चिंता नहीं पालना, काफ़ी हद तक बैलेंस आ रही है लाइफ में। पारिवारिक समस्या जो भी है ना, वो भी काफ़ी हद तक सॉल्व होगी, और अगर सॉल्व होने में टाइम लगता है फिर भी मैं ये कहूँगी कि अक्टूबर में कलह कलेश तो आपको नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। ऐसी सिचुएशन ही नहीं बनेगी। <laughs> मालिक की सबसे अच्छी रहमत यही है, ठीक है ना जी। ओके, एक और बात कहना चाहूँगी कि मे बी हो सकता है कि अक्टूबर में आप किसी ट्रैवल को लेकर कंफ्यूज थे कि आपको कहीं बाहर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, तो वो कंफ्यूजन दूर होते हुए और आपका ट्रैवल करना ये संजोग बना हुआ है और या फिर ऐसा हो सकता है कि आपका सडन रूप से ट्रैवल करने का प्रोग्राम बन जाए, ठीक है ना? और ये भी बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। और इसका मे भी हो सकता है आप वेट कर रहे थे और इसी को लेकर दुविधा में थे कि पता नहीं जाना होगा या नहीं होगा, या फिर मे बी कुछ व्यूवर्स का हो सकता है कि वीज़ा को लेकर, पासपोर्ट को लेकर कोई प्रॉब्लम बन रही है तो वो प्रॉब्लम भी सॉल्व होते हुए और आप ट्रैवल करते हुए नज़र आ रहे हो, है ना? तो ये भी है। एक और अच्छी बात अक्टूबर में आई है कि देखो, पिछले टाइम में या बीते हुए समय में आपके साथ कुछ ऐसा हुआ कि किसी का चेहरा उभर कर आपके सामने, जो हमने पहले रीडिंग में भी बताया था कि डेस्टिनी यही चाहती थी कि कोई किसी का रियल फेस जो है, रियल पर्सोना जो है वो आपके सामने आ जाए, मुखौटा उतर जाए। और वो मुखौटा उतरने के बाद में आप दुखी भी हुए, आप परेशान भी हुए और कहीं ना कहीं आपको मूव ऑन करने में या फिर मूव ऑन नहीं और लगता है कि बहुत करीबी लोग हैं तो आपको डिस्टेंस को मेंटेन करने में बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि आप डिस्टेंस को कैसे मेंटेन किया जाए या फिर लाइफ में आगे कैसे बढ़ा जाए। तो इस बात को लेकर आप थोड़े दुखी थे या हो नहीं पा रहा था। मैं ये कहूँ कि करने की कोशिश तो कर रहे थे कि लाइफ में ये सब चीज़ों को भूल कर पीछे छोड़ कर आगे बढ़े, लेकिन कहता ना कि वापस मुड़ मुड़ कर पास्ट की ओर देखना, वही चीज़ बार बार हो रही थी कि चाहकर भी नहीं भूलना पास्ट को और प्रेजेंट को और फ्यूचर को ख़राब करना, ऐसी चीज़ें हो रही थी ना। अक्टूबर में कहीं ना कहीं ये पक्का है गाइस कि आप में एक वो पॉजिटिव ऑरा, ये देखो कि जैसे एक अवेकनिंग होती है ना कि काफ़ी सारी नकारात्मकता को निकाल कर किसी को बहुत पॉजिटिव कर दिया जाता है, एकदम शांत, एकदम कहते हैं ना कि चेहरे को देखकर पता चल जाता है कि इनके दिमाग में कोई भी नकारात्मकता नहीं है। हुँ? वो पॉजिटिव ऑरा, वो पॉजिटिविटी आप में आती हुई नज़र आ रही है और आप आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हो। आपकी पर्सनैलिटी में, आपके एटीट्यूड में एक बहुत अच्छा पॉजिटिव चेंज आता हुआ नज़र आ रहा है। जैसा मैंने स्टार्टिंग में भी कहा ना कि ये महीना काफ़ी रिलैक्स रहेगा आपके लिए, मतलब काफ़ी आप रिलैक्स महसूस करने वाले हो। इस महीने में वो चीज़ की चिंता नहीं है कि आप मन से दुखी होना या फिर मानसिक शांति की या मन के सुकून की प्रे करना होता है ना कि वो प्रे करोगे ना, क्योंकि इस महीने में अपने आप ही आपके साथ ये चीज़ें चलने लगेगी, अपने आप आपको फील होने लगेगा, महसूस होने लगेगा। हम्म तो यहाँ आया ना कार्ड बैलेंस का कि डेफिनेटली जी बैलेंस आएगा आपकी लाइफ में। इस महीने से काफ़ी हद तक आपकी लाइफ में चेंजेस शुरू होने हो रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि अनएक्सपेक्टेड तौर पर कोई इनकम का सोर्स मिले या फिर इनकम या पैसा आपके पास किसी न किसी तरीके से आता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स और यहाँ पर एस ऑफ पेंटिकल्स और यहाँ पर अबंडेंस का कार्ड। अगर आपने किसी को पैसे उधार दिए थे और वापस नहीं आ रहे थे, वापस आते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और अगर लॉस भी हुआ था ना तो वापस कहते हैं ना रिकवरी होना, हम्म, वो रिकवरी होती हुई नज़र आ रही है। तो एक क्लियर बात है कि इनकम को लेकर जितना भी स्ट्रेस आपको सितंबर तक रहा है ना, अक्टूबर में नहीं रहने वाला है, बिल्कुल नहीं रहने वाला है। हम्म, ठीक है ना जी। तो खुशी मनाना एक गाइडेंस के तौर पर बात आई है, वो याद रखना अक्टूबर के लिए, प्लीज़ याद रखना, ठीक है ना। क्या आपकी मेहनत के जो भी फल मिले या कोई भी सक्सेस मिले ना आपको, ठीक है, तो ये सक्सेस हो सकता है कि आपने जितनी सोची उससे थोड़ा एक कदम आगे ही मिले आपको, ठीक। यहाँ ये कहा जा रहा है कि घमंड में नहीं आना अपने को, ठीक है, चाहे मालिक कितनी भी ऊंचाइयों तक पहुंचाए या फिर अपने को लगे कि हाँ मेरे सक्सेस के कहते हैं ना गाड़ी स्टार्ट हो गई है, ठीक है, अब आगे बढ़ेगी और मुझे लाइफ में खूब सक्सेस मिलेगी, ऐसा स्टार्टिंग में ही कई बार पता चल जाता है ना, तो आपको घमंड नहीं करना है कि मुझे तो अब सक्सेस मिलने लग गई है, अब मुझे कोई अच्छे कर्मास करने नहीं है या फिर औरों से मुझे कोई लेना देना नहीं, जिन्होंने मेरे साथ ऐसा वैसा किया है तो मैं भी उनके साथ ऐसा करूं या वैसा करूं ना, कुछ नहीं। या किसी ने मुझे पैसों का घमंड दिखाया तो मैं भी वापस उनको दिखाऊं, अपने को ऐसा कुछ भी नहीं करना, कुछ भी नहीं करना अपने को ऐसा, क्योंकि हमें बहुत लंबी जर्नी को तय करना है, है ना। खूब सक्सेस पानी है, मालिक जो देना चाहता है ना हमें सक्सेस, वो खूब सक्सेस पानी है, खूब सारी अबंडेंस पानी है, ठीक है ना, ब्लेसिंग पानी है यूनिवर्स की, अनकंडीशनल लव पाना है। तो उसके लिए हमें घमंड क्यों करना, हमें तो यही प्रे करनी है कि मालिक हम कितनी भी ऊंचाइयों को पहुंच जाए लेकिन हमारे पाँव ज़मीन पर होने चाहिए, ठीक है ना। हम जैसा हमने भोगा है या जैसे ताने सुने हैं ना, हम किसी को नहीं देना चाहते, और घमंड क्यों दिखाएं हम किसी को, क्योंकि ये तो सब मालिक की ब्लेसिंग है, है ना। तो बस ये थोड़ा सा ध्यान रखना है ना जी। यहाँ एक और बात कहना चाहूँगी कि अगर पहले कोई काम किया हुआ था या फिर किसी तरीके का मैं कह सकती हूँ कि अगर कोई एग्ज़ाम दिया हुआ था तो हो सकता है उसका रिज़ल्ट आ जाए आपके, ठीक है, या फिर अगर जॉब के लिए अप्लाई किया था तो हो सकता है या लेटर या ऐसा कुछ कोई मैसेज या कॉल आता हुआ आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। मीन्स जॉब का भी यहाँ पर लग रहा है कि जॉब के लिए परेशान हो रहे थे और जॉब लग नहीं रही थी आपकी, तो हो सकता है कि उसका इंतज़ार भी आपका इस अक्टूबर में ख़त्म हो जाए, ठीक है ना। ये इसके डेफिनेटली बहुत ज़्यादा चांस है गाइस। जॉब का वेट कर रहे थे ना, ट्राई कर किया खूब सारी जगह पर, रिज्यूम दिए होंगे लेकिन काम बन नहीं रहा था ना, ये काम बनेगा अक्टूबर में बनेगा डेफिनेटली। खुश होना आप, ठीक है, और मालिक को खूब सारी धन्यवाद देना, खूब सारा धन्यवाद देना, ठीक है। यहाँ एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि अक्टूबर में मे बी आपके वो भी काम बनने बनेंगे जो अटके हुए थे, हाँ, जो काफ़ी लंबे समय से कर रहे ना कि कोशिश करने के बाद में भी पूरे नहीं हो रहे थे या बन नहीं रहे थे, या फिर उन काम को करने के लिए आपको बार बार कोशिशें करनी पड़ रही थी, तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि उसका वेट ख़त्म होते हुए नज़र आ रहा है, आपका कोई काम बनते हुए नज़र आ रहा है। वो भी अचानक से बनेगा अक्टूबर में, जब आपने सोचा भी नहीं होगा। सुबह उठोगे आपको पता ही नहीं होगा कि आज मेरा इतना बड़ा काम बन जाएगा या मेरा इत, मेरी इतनी बड़ी इच्छा पूरी हो जाएगी, और अचानक से देखना आपकी इच्छा पूरी हो जाती है। <laughs> सच में ये होगा, डेफिनेटली होगा, देख लेना आप। <laughs> ठीक है ना जी? ओके, एक और बात कहना चाहूँगी कि अक्टूबर में अगर हेल्थ को लेकर कोई इशू है तो यहाँ पर भी मैं यही कहूँगी कि इसमें बैलेंस आता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन थोड़ा सा आपको मैं कहने की कोशिश करूँगी स्ट्रेस फालतू का मत लेना, ठीक है? क्योंकि यहाँ पर ये बात क्लियर पता चल रही है कि आप दुविधा में बहुत रह रहे हो, इसकी वजह से आपको मानसिक तनाव होता है और उसकी वजह से वो आपकी हेल्थ पर इशू पड़ता है या हेल्थ का इशू हो जाता है, उसका थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है ना? और बेफिजूल की बातें अपने को सोचनी ही नहीं, लाइफ है, सब अच्छा होगा, जो बुरा बीत गया वो बीत गया। हम हमें अपनी लाइफ में अब बैलेंस आ रहा है या फिर कुछ चीज़ों को लेकर इंतज़ार ख़त्म हो रहा है ना, तो हमें उसकी तरफ इस उसकी तरफ ध्यान रखना है, है ना? अब जो बीत गया वो पास था, उसको लेकर हम कुछ भी नहीं कर सकते ना, तो हम फालतू में अपना प्रेजेंट क्यों ख़राब करें और अपना फ्यूचर सोच सोच कर क्यों ख़राब करें। हमें तो प्रेजेंट को भी सुधारना है, फ्यूचर को भी सुधारना है और अपनी हेल्थ को भी सुधारना है, और हम सुधार के बताएंगे, ठीक है ना? तो बैलेंस आ रहा है, ठीक है। और ये बैलेंस देखो, हेल्थ को लेकर मैंने ये क्यों कहा कि हेल्थ ठीक होगी, यहाँ पर अवेकनिंग का, जैसे मैंने शायद एक दो रीडिंग पहले ही बताया था कि आ, कुछ लोग जैसे अवेकनिंग में थे ना, तो अवेकनिंग काफ़ी हद तक हो चुकी है, ठीक है ना? तो उस वजह से भी अब आपकी हेल्थ खुद ब खुद ठीक होने लगेगी, मतलब हेल्थ में बैलेंस आना अपने आप स्टार्ट हो जाएगा, आपको परेशान नहीं होना है हेल्थ को लेकर, ठीक है? मन में यही सोचो, ये अफर्मेशन करो कि मेरी हेल्थ अब एकदम ठीक है, मैं एकदम स्वस्थ हूँ, ठीक है? सिर्फ ये दो बात और कुछ नहीं अपनी हेल्थ को लेकर, सब ठीक होगा, सब ठीक होगा। ओके जी। और देखते हैं कुछ कार्ड्स क्या बताते हैं। ऐसा क्यों लग रहा है कि किसी के बर्थडे पर बहुत अच्छा गिफ्ट मिलने वाला है यूनिवर्स की तरफ से? मतलब इंसान तो देते ही हैं, पर यूनिवर्स की तरफ से कुछ खास है।
ओके, वाह, सडन वेल्थ। देखो, समझना कार्ड्स को, हम्म, कंफर्मेशन मैं आपको बताती हूँ कैसे आती है। यहाँ पर है, देखो एक मिनट मैं समझाऊंगी इसको ताकि आपको ना मन में एक तसल्ली, एक सांत्वना मिले। देखो ये है एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड, यानी खूब मेहनत की है बंदे ने लेकिन फिर भी उसको सक्सेस नहीं मिल रही, ठीक है। कोशिशें उसकी वेस्ट जा रही है, ठीक है, मेहनत उसकी ख़राब जा रही है, ये कार्ड बताता है। ये बताता है थ्री ऑफ वैंड्स का कार्ड कि इंतज़ार चल रहा है कि मेहनत की लेकिन मेहनत का फल कहाँ जा रहा है, उसका रिवॉर्ड क्यों नहीं मिल रहा, ठीक है। यहाँ पर आया अबंडेंस का कार्ड, ठीक, और यहाँ पर आया है सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड। मतलब जो भी काम किया है, जिसका इंतज़ार कर रहे हो कि फल नहीं मिल रहा, उसका फल मिलेगा, आपको सक्सेस मिलेगी। ये सक्सेस और विक्ट्री को शो करता है, ठीक है। अब सक्सेस और विक्ट्री मिलने के बाद में क्या आएगी? अबंडेंस, ठीक है, यानी अचीवमेंट करोगे, जो चा, चाहते हो ना पाना, वो पाओगे। और सडन वेल्थ, जैसे मैंने बताया ना, देखो पूरा एक इनकम को लेकर, पैसों को लेकर चिंताएं दूर होती हुई नजर आ रही है। बिल्कुल जी बिल्कुल, ठीक है, परेशान नहीं होना। कहीं डूबा हुआ अटका हुआ पैसा था वो भी डेफिनेटली आपको मिलेगा। या पैसों को लेकर किसी तरीके का कोई लीगल इशू चल रहा था उसमें भी सॉल्व होते हुए या जस्टिस होते हुए नजर आ रहा है। चिंता नहीं करना आप। देखो बहुत कंफर्मेशन आई है कार्ड्स में। Great fortune, <laughs> child, oh sorry, mature woman, message of concern, coffee, wealthy man. Wow, देखो <laughs> हैं, यहाँ पर मैंने क्या कहा, वैनिटी, घमंड नहीं करना है। अब घमंड कब इंसान करता है? जब वो वेल्दी हो जाता है, वो सक्सेसफुल हो जाता है। हुँ? यहाँ एक बात मैं कहूँगी आपको कि डेफिनेटली किसी के लिए मुझे ये पक्का और सच में मैं खुद भी महसूस कर रही हूँ कि ये मैसेज उनके लिए है।
कि कोई काम में अभी आपको लग रहा है कि आपको सक्सेस नहीं मिलेगी, ठीक है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यही काम आपको इतनी ऊंचाइयों पर ले जाएगा और आप जो लग्जरी लाइफ जीना चाहते हो ना, वो लग्जरी लाइफ आपको देगा, ठीक है। यहाँ पर वैनिटी का कार्ड आना और वेल्दी मैन का कार्ड आना यानी डेफिनेटली गाइस कि एक उम्मीद से परे सक्सेस जो है ना वो आपको मिलेगी, डेफिनेटली मिलेगी। और उसकी शुरुआत ये पक्का कह सकती हूँ कि अक्टूबर में होगी और कहीं ना कहीं आप महसूस भी करोगे। ये नहीं है, इस बार मैं ये नहीं कहूँगी कि चीज़ें सुधरने लगेगी या फिर अच्छा होने लगेगा तो आपको फील नहीं होगा ना। यहाँ पर कार्ड्स बहुत ज़ोर शोर से कह रहे हैं कि जो भी सक्सेस मिलेगी ना वो आपको महसूस होगी, ठीक है। या अगर किसी मुद्दे में लेकर परेशान हो या कोई झगड़ा चल रहा है ना, तो उसमें भी आपको सक्सेस मिलती हो या फिर आपकी जीत होते हुए नज़र आ रही है। किसी न किसी तरीके से जीत कह सकते हैं कि आपकी होती हुई नज़र आ रही है अक्टूबर में। एक और बात कहना चाहूँगी यहाँ पर कि अगर आपको लगता है कि किसी ने आप पर झूठे आरोप लगाए हैं या फिर आपको फंसाया गया है, कोई लीगल इशू अगर आपकी लाइफ में चल रहा है, तो वहाँ पर भी मैं आपको कहूँगी कि आपके साथ जस्टिस होते हुए नज़र आ रहा है गाइस, या फिर आपके पक्ष में जस्टिस होगा, ठीक है ना। तो आप चिंता मत करो। एक तो आप खुद दुखी हो रहे हो और इस चीज़ को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो कि आपके साथ न्याय नहीं होगा, ठीक है। देखो, कोई कितना भी निर्दोष को फंसाने की कोशिश करे, लेकिन अगर मालिक की इच्छा हो ना कि उनको उस प्रॉब्लम से निकालना है तो वो निकाल कर ही रहेंगे, है ना। तो आपके लिए देखो यहाँ पर ये कार्ड कि किसी ने भी परेशान किया है ना तो उनका रियल फेस सबके सामने आ जाएगा और आप बेगुनाह साबित हो जाओगे। ये कह सकती हूँ कि आप पर लगे जो भी झूठे आरोप है ना वो हटते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो परेशान नहीं होना, किसी न किसी तरीके की हेल्प आप तक पहुँचेगी। देखो इस कार्ड को मैं कैसे समझाऊँ कि सच में किसी न किसी तरीके की हेल्प आपको मिलेगी और आपको बेगुनाह साबित किया जाएगा, ठीक है ना जी। तो ये आया है। एक और बात बताना चाहूँगी कि अक्टूबर में हो सकता है कि आपके घर परिवार से ही, रिलेटिव से ही कोई जो है आपके लिए कोई रिश्ता लेकर आ सकता है गाइस। यहाँ पर एक लेडी का लग रहा है कि कोई लेडी है जो आपके लिए हो सकता है कोई रिश्ता लेकर आए, और ये रिश्ता बाहर से होगा, बाहर से किसी आप जहाँ रहते हो ना वहाँ से नहीं, कोई अदर स्टेट से होगा या फिर अदर डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है, कहीं बाहर से आता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है ना। तो ये और ये ऑफ़र आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पर ये भी कंफर्मेशन आई है कि ये ऑफ़र या ये जो मैरिज का प्रपोज़ल आपके लिए आ रहा है ना, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा जी, ठीक है ना।
तो काफ़ी सारी अच्छी न्यूज़, गुड न्यूज़ और काफ़ी शांत रखने वाला, अच्छा सुकून देने वाला ये मंथ है, ठीक है। इसमें काफ़ी सारी ब्लेसिंग आ रही है यूनिवर्स की तरफ से आपको। तो जो भी ब्लेसिंग आ रही है, जो भी पॉजिटिव एनर्जी आ रही है ना, उसको क्लेम करना, एक्सेप्ट करना, यूनिवर्स से यही प्रे करना कि इस रीडिंग में जो भी पॉजिटिव एनर्जी आई है ना, या जो भी सकारात्मक बातें आई हैं, वो सब हमारी लाइफ में सच हो और ये सक्सेस, ये अबंडेंस हमको मिले और जो भी इनकम को लेकर प्रॉब्लम हो रही थी वो प्रॉब्लम भी दूर हो और हमारी लाइफ में ग्रेट फॉर्चून, सक्सेस, विक्ट्री मिले हमें, ठीक है ना। और अभी से यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड देना स्टार्ट कर देना कि मालिक थैंक यू सो मच हमारी लाइफ में अब सब अच्छा करने के लिए, आपकी ब्लेसिंग और आपका अनकंडीशनल लव हमें देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना जी। तो गाइज़ ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट, लाइक, शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।